entertainment allowance तक question cover हो चुका था और मैंने आपको यह बताया था कि three जो list होती है जिसमें कि जो allowance है वो जो fully exempted है उनकी list यह है जो fully taxable है मतलब fully exempted मतलब कुछ भी taxable नहीं है फुल चूट दे दी गई है कुछ taxable नहीं होएगा वो यह allowances है fully taxable जिसमें कि exemption नहीं provide की गई वो यह वाले है और जो partially taxable है वो यह वाले है तो यह एक illustration स्टार्ट करवाया था जिसमें कि DA था हमने यहाँ पे देखा DA fully taxable है तो यहाँ पे direct हमने DA 2,000 है DA 2,000 पर मन्त है तो पूरे साल का निकालेंगे 2,000 into 12 करके हमने यहाँ पे लिख दिया था उपर आगी थी हमारी basic salary मतलब monthly उसे जो job कर रहे हो monthly उसे salary कितनी मिल रही है Mr. A is employed at Hyderabad at a basic salary 25,000 पर मन्त पर मन्त उसकी 25,000 salary है तो पूरे साल की निकालेंगे 25,000 into 12 is 3 lakh तो ऐसे यह मैंने income from salary part 2 में यहाँ तक सारा अच्छे से explain किया था तो entertainment allowances तक हो चुका था cover next करेंगे इस video में क्या है entertainment allowance यह रहा यहां तक आगे क्या है medical allowance तो medical allowance पहले आप यहाँ पर देखोगे list में यह रहा medical allowance जो कि fully taxable है तो इसको आप पूरा taxable कर दोगे कितना है यह 800 पर month पूरे साल का निकालोगे आप 800 पर month है तो into 12 करोगे तो पूरे साल का आ जाएगा 9600 next क्या है city compensatory allowance यहां पर चेक करो city compensatory यह रहा city compensatory allowance जो कि fully taxable है तो कुछ exemption ही नहीं तो जो यह आपको दिया होए जितना amount वो fully taxable हो जाएगा 600 पर month तो 600 इंटू 12 करोगे पूरे मंत्वा चाहिए हमें तो 70 200 देन नेक्स्ट जो कि important है बहुत जादा जिसमें कि जो कि मैंने आपको income from salary part 1 में अच्छे से explain किया था house rent allowance यह कैसे करेंगे अब कितना given है 5000 पर month तो पहले तो आप क्या गरो simple 5000 इंटू 12 करके पूरे मंत्थ का निकाल लो यह चीज़ पूरे मंत्थ की निकाल लो कितना जाएगा 60,000 अब एक बरी condition देख लेते हैं क्या क्या थी कितना exempted है house rent allowance जो कि section 10 clause 13a के under cover होता है exempted will be least of the following three यह 3 points है इन में से जो least होगा सबसे वो हमारा exempt हो जाएगा पहला point कि है 50% of salary 50% किसका लोग है आप अगर यह इन इन में वो job करता है employee बॉंबे कलकता मदरास या फिट डेली तो 50% होईगा salary का otherwise 40% होईगा salary का अगर कोई इन से इलावा इनके इलावा अगर कोई ओर सिटी है तो 40% salary का होईगा second point actual house rent received कितना उसे house rent मिला employer से एक employee है उसको employer से अपने employer से कितना house rent मिला अब इसमें जो house rent allowance है वो है 5000 पर मंत उसे मिल रहा इतना तो यह जो है 5000 पर मंत यह आएगा second वाले point में actual house rent received third point किया है actual rent paid actual rent paid निचे एक point लिखा हुआ है he is having a family house at a place of his posting but he is living in a rented house and is paying a rent of 7000 पर मंत और वो rent कितना पे कर रहा है मेल उसे 5000 रहा है और rent कितना पे कर रहा है 7000 पर मंत तो जितना rent पे करेगा वो यहां पर minus 10% of salary salary का 10% minus कर देगे तो यह तीन amounts निकलाएगी और इन तीनों amount में जो least होगा वो minus होएगा वो exempted होएगा अब यह जो मैं बात कर रहे हूं यहां पर salary 50% लेना है salary का यहां पर 10% लेना है salary का यह salary लेनी कुण सी है basic salary जो कि उसे monthly मिल रही है एक person है job कर रहा है 20,000 रुपे salary मिल रही है उसे तो उसे बोलेंगे basic salary plus DA enter वाला लेंगे सिरफ enter वाला और क्या लेंगे commission on turnover basis यह main है turnover होना चाहिए तो इनको plus करके हमारी salary बनेगी उसका 50% लेंगे उसका 10% लेंगे तो start करते हैं पहले क्या किया simple 5000 per month था यह लिख रिया 5000 into 12 करके 60,000 अब first जो हमारी condition थी वो क्या थी 50% चार सिटी थी वो थी Bombay, Calcutta, Madras और Delhi उसमें 50% अगर उसमें रह रह रहा है तो तो यह तो हाइद्राबाद है तो 40% लेंगे यह देखो अगर Bombay, Calcutta, Madras और Delhi में से कोई city है तो 50% अगर इनके इलावा है तो 40% तो हाइद्राबाद है तो 40% लेंगे 40% of salary, salary भी पिछे बता के हटे हूँ, basic salary प्लस DA जो enter वाला है और प्लस commission on turnover basis basic salary इसमें ये रही 25,000 पर मन्त है, इंटू 12 कर देंगे पर एनम आ जाएगी dearnance allowance यहाँ पर लिखा हूँ है न, salary कौन सी लेंगे, basic salary जो की ये होगी 25,000 इंटू 12 फिर कहता है dearnance allowance भी लेना है, कौन सा लेना है जो enter कर रहा है इसमें DA दिया हूँ है पर bracket में लिखा ही नहीं हुआ कि ये एंटर वाला है, तो ये बिना एंटर वाला है तो नहीं लेंगे हम, अगर bracket में एंटर लिखा हूँ होता है तो लेते हैं और क्या लेना है, commission on turnover basis commission यहां पर कहीं पर भी आपको given नहीं है तो क्या लोगे salary में, सिर्फ ये लोगे, क्योंकि DA दिया हूँ है पर एंटर वाला नहीं है तो यह, इसमें, जो main चीज यह आती है, जैसे आप gross salary निकालते हो ना तो उसमें तो DA लेंगे हम, 2000 था हमारा DA, इंटू बारा कर दिया, 24,000 आ गया पर जब house rent allowance के लिए हम salary निकालेंगे ना, उसमें जो हम 40% salary का करते हैं तो उसमें जो DA लेंगे वो एंटर वाला लेंगे, otherwise वैसे list में DA आएगा, तो 40% of salary तो इसमें 25,000, 25,000 into 12, 3,000, यह हो जाएगी हमारी salary DA है पर एंटर वाला नहीं है, तो इसलिए नहीं लेना, commission on turnover basis आपको कहीं पर भी नहीं दिया होगा तो बस यहीं ले लेंगे हम salary, अब 3 lakh का आप 40% करोगे तो आ जाएगा यह, 1 lakh 20,000 second condition क्या है हमारी, यह हो गया 40% of salary, हाइदराबाद में था, इन 4 cities के इलावा, किसी और city में रह रह रहा तो 40%, अगला क्या है actual house rent received, उसे house rent मिल कितना रहा है, अपने employer से, यह यहाँ पर given होता है, house rent allowance, 5000 पर मन्त है, house rent received, 5000 गेरा, पर मन्त, इन्टू 12, 60,000, C point क्या है हमारा, actual rent paid, यह क्या था, actual rent received, जितना उसे अपने boss से, या employer से मिल रहा है, वो चीज यहाँ पर आएगी, second point में, third point क्या है, उसने pay कितना किया, rent दिया कितना, minus 10% of salary, तो यह चीज आपको निच्चे given है, he is having a family house at a place of his posting, but he is living in a rented house, and is paying a rent, 7,000 पर मन्त, कितना पे कर रहा हो, 7,000, पर महिने का, पर मन्त, तो 7,000 को पहले तो 12 से मिल टिप्लाई करोगे, तब ही पूरे साल का निकलेगा, कितना आया, 84,000, minus क्या गरोगे, salary का 10%, यहाँ पे लिखा हुए था न, actual rent paid minus 10% of salary, salary यहाँ पे कितनी लिए, 3,000, वो ही यहाँ पे लोगे, इसका 10% कितना आ जाएगा, 30,000, इसको minus कर दोगे तो 54,000, अब इन तिनों में से हमने list देखना है, वो exempt हो जाएगा, लिस्ट कौन से हैं इन तिनों में से, यह 54,000, यह वला कम है, तो यह इतनी exemption मिल जेगी उसे, house किस में से minus करेंगे, यह 60,000 में से, 5,000, जो house rent allowance उसे मिल रहा था, वो 5,000 पर मन्त मिल रहा था, हमने क्या करा, house rent allowance लिखके, 5,000 into 12, पर एनम निकालना है, तो into 12 करेंगे, 60,000 आ गया, और फिर तीन conditions लगा दिया, इन तीन condition में से, हमने यह देख लिया, लिस्ट कुन सा है, वो है 54,000, तो यह जो 60,000 है नहीं, इस में से हम minus करेंगे, minus करेंगे 54,000, इसको ऐसे bracket में लिख लो, तो यह कितना आ जाएगा, 6,000, 6,000 taxable होएगा शिरुफ, फर्स्ट क्या 40% of salary, salary में क्या लेते हैं, एक तो basic salary, जितनी उसको salary मिल रही है, monthly, वो ले लेंगे, DA लेंगे, enter वाला, commission लेंगे, turnover basis पर जो यह तीन लेंगे, वो salary आजेगी, उसका 40% कर देंगे, second क्या है, house rent received, उसको मिला कितना, house rent उसे कितना मिला, अपने employer से, वो यहाँ पर लिख देंगे, उसने pay कितना किया, rent दे कितना रहे हो actual में, वो चीज़ यहाँ पर लिखेंगे, पर मंत दिया होगा, तो into बारे करके लिख दोगे, और minus कर दोगे, salary का 10%, यहाँ पर लीथी ना salary, उसी का 10% कर देंगे, यहाँ पर, तो इन तिन्नों में से जो least आएगा, उसको हम exempt कर देंगे, और जो taxable होगा, वो यहाँ पर लिख देंगे, बाहर, और फिर बाद में क्या करोगे, टोटल कर दोगे इसका, टोटल कर दोगे तो आपका जाएगा, 478800, यह आगी आपकी, gross salary, बस, यह question खतम यहाँ पर, तो बस, पहली चीज़ क्या पता होना चाहिए, कोई भी allowance आज़े, पहले तो यह पता होना चाहिए, कि वो fully taxable है, या फिर fully exempted है, यह दोनों तो easy है, अगर वो fully taxable नहीं है, ना exempted है, तो partially taxable होगा, उसमें से मतलब कुछ हिस्सा exempted होगा, तो अगर इस list में fall करता है, तो आपने यहाँ पर देख लेना है, कि exemption छूट कितनी दी गई है, जितना exempted है, वो minus कर दो, actual amount में से, इस में से, जो allowance is partially taxable है, जितना exempted है, वो इन में से minus कर दो, वो बाहर taxable आ जाएगा, और उसको plus कर दो, gross salary आजेगा आपकी, बस,